नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बॉस के Angle Grinder का Unboxing And Review. चलिए देखते हैं ये मशीन कैसा क्वालिटी का है, कितने दाम में मिल जाएगा और कितने वाट का है। ये मशीन दीवार काटने के लिए बेस्ट है या नहीं, चलिए देखते हैं और इसका अनबॉक्सिंग करते हैं।
तो ये है बोस का professional angle grinder G W X six hundred. ये मशीन जो है ये 670 वाट का है और इसका आरपीएम जो है वो 12000 आरपीएम का है। यहाँ पर देखिए, और ये बॉक्स के ऊपर जो आप क्यूआर कोड देख पा रहे हैं, इस क्यूआर कोड को अगर आपने स्कैन किया कोई भी मोबाइल ऐप से, क्यूआर कोड स्कैन करने वाले ऐप से, तो आप बॉस के ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाइएगा और वहाँ से आप अपने मशीन का वारंटी भी क्लेम कर सकते हैं अगर आपका मशीन वारंटी पीरियड से पहले ख़राब हो गया तो। तो चलिए आगे देखते हैं। बॉक्स के इस साइड आपको एमआरपी लिखा हुआ मिल जाएगा, लेकिन मशीन का दाम इतना नहीं है। मैं आपको वीडियो में आगे बता दूंगा ये आपको कितना मिल जाएगा। तो चलिए इस बॉक्स को खोल के देख लेते हैं इसमें क्या-क्या मिला है हमको। बॉक्स के अंदर मिल जाता है आपको वारंटी कार्ड, तो इसको आपको रख लेना है, तो इसको हम साइड में रख लेते हैं। और यहाँ पर मिल जाता है आपको पोथी पतरा। अगर आपको पता नहीं है कैसे लगाना है तो इसमें देख के आप लगा सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पर पता है तो इसको हम साइड में फेंक देंगे और बॉक्स को भी साइड में फेंक देंगे। और ये है हमारा प्रोटेक्टिव गार्ड, जो हमें धूल वूल पड़ने से बचाता है, बहुत प्रोटेक्शन देता है। बढ़िया क्वालिटी का है, पूरा ब्लैक में है देखिए, और क्वालिटी इसका बढ़िया है, वज़न भी काफ़ी है, अच्छा क्वालिटी है। इसको साइड में रखते हैं। यहाँ पर मिल जाता है आपको एक ठो हैंडल, ये प्लास्टिक का है, बढ़िया क्वालिटी का है। चलिए इसको साइड में रखते हैं। और ये है स्पैनर बोलिए या रिंच बोलिए, इसको ब्लेड को खोलने और कसने के लिए यूज करते हैं। और ये जो दोनों देख रहे हैं आप, ये है एक ठो जो ब्लैक वाला है ये राउंड नट है और ये है क्लैंपिंग नट। चलिए इसको साइड में रखते हैं और मेन मशीन को देखते हैं। मशीन एकदम मस्त क्वालिटी का है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ज़्यादा भारी भी नहीं है, एक डेढ़ के जी का लगभग होगा। और यहाँ पर वायर का क्वालिटी भी बढ़िया है और प्लग का क्वालिटी भी यहाँ पे बढ़िया है। यहाँ पर मस्त फिनिशिंग किया हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एकदम मस्त फिनिशिंग है, पूरा अच्छा क्वालिटी का है। मशीन के इस तरफ Bosch professional G W X six hundred लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। अब इसके वायर को देख लेते हैं। वायर एकदम मस्त क्वालिटी का है और दो मीटर के करीब लंबा भी होगा। तो चलिए अब इसके स्विच को देख लेते हैं। स्विच यहाँ पर आपको मस्त क्वालिटी का देखने को मिल जाता है। मशीन के नीचे वाला जो स्विच रहता है उसमें कभी-कभी पता ही नहीं चलता कि मशीन ऑन है कि ऑफ है, तो वो वाला स्विच बेकार रहता है। ये वाला स्विच एकदम मस्त है, जैसा कि आप देख रहे हैं। चलिए अब इसको सब चीज़ को असेंबल करते हैं। हैंडल को आप मशीन में दोनों तरफ में से किसी भी तरफ कस सकते हैं। यहाँ पर हाथ के मदद से कस दीजिए और टाइट कर दीजिए। देखिए यहाँ पर टाइट हो गया है। अब इसमें प्रोटेक्टिव गार्ड लगा लेते हैं। देखिए सबसे पहले आपको पेचकस की मदद से इसको ढीला कर लेना है, तब जाकर वो उसमें घुस पाएगा।
तो चलिए इसको लगाते हैं। देखिए यहाँ पर ऐसे करके आपको ठीक तरीके से ऐसे दबा देना है और पूरा अंदर घुसा देना है और तब जाकर देखिए यहाँ पर जाके घुस चुका है पूरा अंदर आपको। उसके बाद पेचकस की मदद से इसको टाइट कर देना है ताकि बाहर ना निकले। हैंडल और प्रोटेक्टिव गार्ड फिट हो चुका है। तो चलिए इसमें ब्लेड लगाते हैं। ये जो देख रहे हैं आप राउंड नट, इसमें खांचा बना हुआ है और मशीन में भी बनाते हैं। उसको ऐसे रख दीजिए और देखिए एकदम लग चुका है, ये घूम रहा है। तो अब चलिए इसमें ब्लेड लगाते हैं। यहाँ पर मैंने एक ठो ब्लेड ले लिया है, तो चलिए इसको लगाते हैं। ये देखिए ऐसे लेना है और ऐसे आपको लगाना है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसे रखना है, देख रहे हैं आप, ऐसे आपको रख देना है और ये जो नट जो है क्लैंपिंग नट, इसको आपको टाइट कर देना है। देखिए ऐसे आपको टाइट कर देना है हाथ की मदद से घुमा घुमा के। उसके बाद हम रिंच से भी इसको कस देंगे अच्छे तरीके से। रिंच से कसने से पहले आपको मशीन के पीछे में जो एक ठो स्विच है, ये वाला स्विच है, इसको दबा के रखना होगा तभी जाके कसाएगा, नहीं तो आप घुमाते रह जाइएगा, ये घूमते रह जाएगा, कसाएगा ही नहीं। तो देखिए इसको दबा के रखिए और तब टाइट करिए। यहाँ पर सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, तो चलिए मशीन को ऑन करके देखते हैं।
ऐसे करिए, बस स्विच
स्विच को आप दबा के छोड़िए, ये देखिए ये बंद हो जाएगा। फिर आप दबा के इसको अटका दीजिए तो ये चालू ही रहेगा और फिर छुइए तो ये बंद हो जाएगा।
ज़्यादा वाइब्रेट नहीं करता है, ज़्यादा वाइब्रेट नहीं करता है, एकदम स्मूथ चलता है। अगर आप लोकल मशीन खरीद लेते हैं कोई भी तो ये पूरा वाइब्रेट करने लगता है और गर्म हो जाता है, तो आपको दिक्कत होता है काटने में। मैंने इसे खास दीवार काटने के लिए लिया है क्योंकि मैं आने वाले दिनों में पूरा वायरिंग से रिलेटेड वीडियो डालने वाला हूँ, पूरा वायरिंग का सीरीज़ आने वाला है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि पूरा वायरिंग से रिलेटेड वीडियो आएगा आप। तो अगर इस मशीन को आप खरीद सकते हैं, मैं इसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अमेजॉन पर ये आपको, और आप इसे अपने लोकल मार्केट से भी खरीद सकते हैं, दो हज़ार बाईस सौ तक आपको मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।